हाँ तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ड्रीम की मेन टीम के साथ। इस वीडियो में हम बात करेंगे बैकअप टीम के बारे में। फ्रेंड्स, ये जो मुकाबला खेला जाएगा वो खेला जाएगा आईपीएल 2022 का नेक्स्ट मुकाबला Sunriser Hyderabad versus Kolkata Knight Rider के बीच में। फ्रेंड्स, मुकाबला आज खेला जाएगा 15 अप्रैल को शाम को साढ़े सात बजे से ब्रेबॉर्न स्टेडियम मुंबई के ग्राउंड पर यह मुकाबला खेला जाने वाला है, जो कि जाना जाता है पूरी तरह से बल्लेबाजी अनुकूल विकेट के लिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर इस वीडियो में हम बात करेंगे ड्रीम के साथ फैन टू प्ले जो ऐप है उसकी टीम के बारे में, मेन टीम के साथ हम बैकअप टीम की भी बात करेंगे ताकि आपको ईजिली समझ में आ जाएगा किस तरह से आप अच्छा खासा विन यहाँ पर कर सकते हो। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम वीडियो को शुरू करते हैं मनी गुरुजी स्पेशल फैक्ट से। मनी गुरुजी स्पेशल फैक्ट में क्या है खास, उससे पहले फ्रेंड्स टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा। टेलीग्राम की लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है। टेलीग्राम मनी गुरुजी के नाम से है। सैंतीस हज़ार यूजर हमारे साथ जुड़ चुके हैं, तो आप भी जुड़ जाइएगा। और फ्रेंड्स, टेलीग्राम पर रोजाना चल रहे हैं एक लाख रुपए तक के गिव अवे, बिल्कुल फ्री में खेलकर आप बहुत अच्छा विन कर सकते हो। फ्रेंड्स, सबसे पहले बात कर ले हेड टू हेड मुकाबलों के बारे में, तो आप देखोगे दोनों ही टीमों के बीच में अभी तक जो मुकाबले हुए हैं वो 21 मुकाबले हुए हैं, उसमें से 14 मुकाबले केकेआर की टीम ने जीते, वहीं पर एसआरएच की टीम ने जीते हैं 7 मुकाबले। तो जो पलड़ा भारी नजर आता है वो आता है कोलकाता नाइट राइडर का। हालांकि जो रिकॉर्ड है वो हमेशा सही नहीं होते, क्योंकि इस आईपीएल में काफ़ी कुछ प्लेयर चेंज हो गए हैं, काफ़ी प्लेयर इस टीम से उस टीम में गए हैं। तो बात कर लेते हैं यहाँ से टीम परफॉर्मेंस के बारे में। तो भैया अभी तक दोनों ही टीमों ने इस सीजन में क्या किया। अगर कोलकाता टीम से मैं बात करूँ तो 5 मैच इन्होंने इस सीजन में खेले हैं, 3 जीते हैं, 2 हारे। वहीं पर सनराइजर्स हैदराबाद की टीम ने 4 मुकाबले खेले हैं, 2 जीते हैं, 2 हारे हैं। अब फ्रेंड, जो बड़ी न्यूज़ निकल कर आ रही है वो आ रही है वॉशिंगटन सुंदर को लेकर। तो भैया वॉशिंगटन सुंदर इस मैच में नहीं खेलेंगे, अगर आपने ले रखा है तो रिमूव कर दीजिएगा। वहीं पर राहुल त्रिपाठी के बारे में भी न्यूज़ आ रही थी कि ये भी इंजर्ड हो गए, लेकिन फिलहाल जो न्यूज़ आ रही है वो ये आ रही है, ये फुल पूरी तरह से फुल्ली फिट है, खेलेंगे या नहीं खेलेंगे वो तो टॉस के बाद ही पता चलेगा, लेकिन हाई चांस है इनके खेलने के। बात कर लेते हैं प्लेयर परफॉर्मेंस के बारे में, उसके बाद हम जानेंगे मेन और बैकअप टीम के बारे में। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम जान लेते हैं केन विलियमसन जब भी खेलते हैं कोलकाता के सामने 9 मुकाबलों में 223 रन बनाकर आ रहे, वो भी 27 की एवरेज से। वहीं पर आंद्रे रसेल जब भी खेलते हैं हैदराबाद के सामने 11 मुकाबलों में 8 विकेट निकाले हैं, 116 रन बनाए हैं, वो भी 12 की एवरेज से। और इस सीजन में भी कोई इतना अच्छा काम इन्होंने नहीं किया है, तो ग्रैंड लीग और बैकअप टीम में आप इन्हें ड्रॉप कर कर चल सकते हो। फिर भुवनेश्वर कुमार की मैं बात करूँ तो 18 मैच में 20 विकेट अच्छे विकेट निकाले हैं कोलकाता के सामने। वहीं पर उमेश यादव ने 8 मैच में 11 विकेट निकाले हैं हैदराबाद के सामने। तो इन दोनों को ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर बना दीजिएगा। फिर सुनील नारायण है, सुनील नारायण ने भी ठीक ठाक काम किया, कोई खास काम तो इन्होंने भी नहीं किया। अठारह मैच में ओनली दस विकेट निकाले हैं, अट्ठानवे की एवरेज से, सॉरी अट्ठानवे रन बनाए हैं बारह की एवरेज से। अब फ्रेंड्स बात कर लेते हैं थोड़ी सी रिस्की प्लेयर के बारे में जिन पर लोगों की नज़र नहीं है, अगर वो चल गए तो ग्रैंड लीग तक वो करवा सकते हैं। जैसा कि फ्रेंड्स कल मैंने अभिनव मनोहर के बारे में बताया था, उससे पहले भी मैंने एक ऐसे प्लेयर के बारे में बताया था जिसने आपको ग्रैंड लीग तक वोन करवाई थी। जो मिनी ग्रैंड लीग की बात करो, ग्रैंड लीग तो बहुत बड़ी बात हो जाती है, मिनी ग्रैंड लीग इजीली वोन कर सकते हो। कल डेविड मिलर हमारी टीम में थे, अभिनव मनोहर का मैंने आपको बताया था। उसी तरह से अगर मैं बात करूँ नीतीश राणा की, बहुत कमाल का प्लेयर है, लेकिन इस सीजन में नहीं चला और लोग इनको अवॉइड कर रहे हैं, कोई मुझे नहीं लगता कोई इनको लेना पसंद कर रहा होगा, लेकिन अगर चल गए तो आपको ग्रैंड लीग तक वोन करवा सकते हैं। नौ मैचों में दो सौ छियासी रन बनाए हैं हैदराबाद के सामने, इकतीस की एवरेज से। अगर यही एवरेज एक बार फिर से रहती है तो अच्छी रैंक हमारी आ सकती है। टी नटराजन बहुत अच्छा काम कर रहे हैं इस सीजन में और यहाँ पर रिकॉर्ड देखोगे केकेआर के सामने तीन मैचों में चार विकेट निकाले, वहीं पर वरुण चक्रवर्ती ने चार मुकाबलों में चार विकेट निकाले। वरुण चक्रवर्ती लास्ट सीजन बहुत अच्छा काम किया था, नीतीश राणा और लास्ट सीजन बहुत अच्छा काम किया। अगर ये मैच इनका हुआ, अगर ये दोनों प्लेयर आपकी टीम में नहीं है, अगर दोनों को आपने ले लिया, अगर ये चल गए तो आप ग्रैंड लीग में अच्छी रैंक ला सकते हो। बात कर लेते हैं पीछे रिपोर्ट के बारे में। तो भैया वैसे शॉर्ट में कहूँ तो पूरी तरह से बल्लेबाजी के अनुकूल विकेट है, लेकिन रिकॉर्ड के आधार पर कहूँ तो आप देखोगे सोलह मैचेस इस ग्राउंड पर हुए हैं, उसमें से आठ मुकाबले पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते, आठ ही मुकाबले बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते। फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर बहुत ज़्यादा कमाल का एक सौ पिचासी का है। वहीं पर हाईएस्ट और लोवेस्ट की बात करें तो दो सौ बारह और एक सौ पंद्रह का है। बात कर लेते हैं यहाँ से स्कोरिंग पैटर्न की, तो भैया डेढ़ सौ से कम जो रन बने हैं यहाँ पर वो बने हैं एक भी बार नहीं। वहीं पर डेढ़ सौ से एक सौ उनसत्तर के बीच बने हैं तीन बार, एक सौ सत्तर से एक सौ उन्नबे के बीच बने हैं आठ बार, एक सौ नब्बे से ऊपर बने हैं पाँच बार। तो आपको यहाँ पर जो स्कोर देखने को मिल रहा है वो हाई ही देखने को मिल रहा है, तो मैं मान के चलूँगा एक सौ साठ एक सौ सत्तर के करीब स्कोर हमें इस मैच में देखने को मिल सकता है। अगर यहाँ पर रिसेंट जो मुकाबले हुए हैं उसमें किस तरह के रन बने उसके आधार पर हम देखें तो आप देखोगे एक सौ सत्तर, एक सौ उननबे, दो सौ दस, सॉरी एक सौ सत्तर, एक सौ उनासी, दो सौ दस, दो सौ ग्यारह, एक सौ अस्सी, एक सौ छब्बीस, एक सौ उननबे, एक सौ नब्बे, ये दो सौ पंद्रह, एक सौ इकहत्तर। तो ये कुछ स्कोर हमें यहाँ पर देखने को मिला, इस ग्राउंड पर देखने को मिला है। बात कर लेते हैं दोनों ही टीमों की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। उससे पहले टेलीग्राम से जुड़ जाइए, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। कोलकाता नाइट राइडर टीम से अगर मैं बात करूँ तो वेंकटेश अय्यर के साथ में अजिंक्य रहाणे आपको एज ए ओपनर खेलते हुए नजर आ सकते हैं। फिर श्रेयस अय्यर है, नीतीश राणा है, सैम बिलिंग है, आंद्रे रसेल, पेट कमिंस, फिर आप देखोगे सुनील नारायण, उमेश यादव, रसिक सलाम, हालांकि इनकी जगह दूसरे प्लेयर को खिलाया जा सकता है। वहीं पर वरुण चक्रवर्ती। अब आप इस टीम की गेंदबाजी देखोगे, वरुण चक्रवर्ती बहुत अच्छे गेंदबाज है, उमेश यादव बहुत अच्छे गेंदबाज, सुनील नारायण, पेट कमिंस, आंद्रे रसेल, तो पांच दिग्गज गेंदबाज आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। फिर टीम को जरूरत पड़ती है तो वरुण वेंकटेश अय्यर भी गेंदबाजी कर सकते हैं। फिर आप देखोगे यहाँ से अगर लास्ट मैच की मैं गेंदबाजी की बात करूँ, उमेश यादव ने चार ओवर में अड़तालीस रन दिए थे, एक विकेट लिया था। रसिक सलाम ने ओनली एक ओवर गेंदबाजी की थी। वहीं पर पेट कमिंस चार ओवर इक्यावन, लेकिन ला, सेकंड लास्ट जो मैच हुआ था उसमें काफ़ी कमाल का खेले थे। फिर वरुण चक्रवर्ती चार ओवर चौवालीस रन देकर एक विकेट, सुनील नारायण चार ओवर में इक्कीस रन देकर दो विकेट, रसेल ने दो ओवर सोलह रन देकर एक विकेट, वहीं पर वेंकटेश अय्यर ने एक ओवर में चौदह रन दिए थे। हैदराबाद टीम से अगर मैं बात करूं तो हैदराबाद टीम से आप देख सकते हो केन विलियमसन के साथ में अभिषेक शर्मा आपको ओपनिंग करते हुए नजर आ सकते हैं। अभिषेक शर्मा पिछले दो मैचों में बहुत ज़्यादा अच्छा खेले। फिर राहुल त्रिपाठी एवरेज प्रदर्शन हर मैच में देते आ रहे हैं। निकोलस पूरन ने भी ठीक ठाक काम किया इस सीजन में। वहीं पर एडम मार्करम बल्लेबाजी क्रम थोड़ा सा इनका नीचे रह रहा है, प्लेयर बहुत बड़ा है, बढ़िया है। फिर आप देखोगे शशांक सिंह या फिर अब्दुल समद खेल सकते हैं। श्रेयस गोपाल जो कि वेंकटेश वॉशिंगटन सुंदर की जगह इस मैच में खेल सकते हैं। मार्को जेंसन काफ़ी लोग अवॉइड कर रहे हैं, ग्रैंड लीग भी आपके लिए बन सकते हैं। पिछले दो मैच में खेले, दोनों में एक एक विकेट निकाला है। फिर भुवनेश्वर कुमार भी कंसिस्टेंटली विकेट तो निकाल ही रहे हैं ये भी।
टी नटराजन बहुत अच्छी गेंदबाजी की, दो चार छः आठ, मतलब आठ विकेट अभी तक ये निकाल चुके हैं इस सीजन में। फिर उमरान मलिक की भी बात करें तो उमरान मलिक आपके लिए ग्रैंड लीग पिक बन सकते हैं, अगर इस मैच में खेलते हैं तो लोग अवॉइड करेंगे, अगर चल गए तो ग्रैंड लीग तक वोन करवा सकते हैं। बात कर लेते हैं हैदराबाद की टीम से, तो भैया हैदराबाद की टीम से आप देखोगे भुवनेश्वर कुमार की बात करूँ तो चार ओवर में सैंतीस रन देकर, लास्ट मुकाबले में चार ओवर में सैंतीस रन देकर दो विकेट। मार्को जेंसन बहुत अच्छी गेंदबाजी की थी, चार ओवर में सत्ताईस रन देकर एक विकेट। वॉशिंगटन सुंदर इस मैच में नहीं खेलेंगे। टी नटराजन चार ओवर चौंतीस रन देकर दो विकेट। उमरान मलिक तीन चार ओवर उनचालीस रन देकर एक विकेट और माकराम ने भी एक ओवर गेंदबाजी की थी। तो फ्रेंड्स ये तो हुई कुछ स्टेट्स की बातें। अब हम जान लेते हैं क्या हमारी टीम रहेगी, कौन सी मेन टीम रहेगी, कौन सी बैकअप टीम रहेगी। तो फ्रेंड्स एक बार तो मैं आपको ऐप पर ले जाकर बताऊंगा कि कौन से प्लेयर अवेलेबल है, कौन से नहीं है, किस तरह के कॉम्बिनेशन बन सकते हैं। पहले हम देखेंगे फैन टू प्ले ऐप पर, फिर मैं आपको ड्रीम की टीम दूंगा। तो दोनों की मैं मेन टीम के साथ दोनों की मैं आपको बैकअप टीम दूंगा, आपकी जहां इच्छा है वहां पर खेल सकते हो। सबसे पहले तो बता दूं फैन टू प्ले अगर आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाकर जल्दी से डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ जैसे आप डाउनलोड करोगे आपको जो बोनस मिलता है हंड्रेड परसेंट बोनस है, आप जो लीग चलती है हंड्रेड परसेंट बोनस की उसमें आप खेल सकते हो। और फ्रेंड्स साथ ही साथ पच्चीस परसेंट बोनस आप ग्रैंड लीग में यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। और यहाँ पर फर्स्ट डिपॉजिट पर दो सौ दो सौ परसेंट बोनस भी आपको यहाँ पर मिल, दो सौ परसेंट तक बोनस भी आपको यहाँ पर मिल रहा है। बहुत अच्छा ऐप है, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार डाउनलोड जरूर करिएगा। बात कर लेते हैं पहले टीम कॉम्बिनेशन, टीम के प्लेयर के बारे में, फिर हम कॉम्बिनेशन देखेंगे। सबसे पहले हम बात कर ले विकेट कीपर सेक्शन में, तो यहाँ पर आपके हाथ निकोलस पूरन का ऑप्शन है, सैम बिलिंग का ऑप्शन है। पॉसिबिलिटी ये भी है कि इस मैच में सैम बिलिंग को ना खिलाकर शेल्डन जैक्सन को खिलाया जाए और वहीं पर दूसरी टीम में आरोन फिंच टीम में आ जाए। लेकिन हाँ, अभी फिलहाल हम निकोलस पूरन की बात करेंगे तो निकोलस पूरन को मैंने यहाँ से लिया है। बल्लेबाजी सेक्शन की बात करें तो केन विलियमसन मेरी टीम में आ जाते हैं, श्रेयस अय्यर मेरी टीम में आ जाते हैं और राहुल त्रिपाठी को मैंने लिया है। अब आप क्या कर सकते हो, नीतीश राणा को लोग अवॉइड कर रहे हैं, चल गए ग्रैंड लीग विन करवा सकते हैं। एडम मकरम को लोग अवॉइड कर रहे हैं, चल गए ग्रैंड लीग विन करवा सकते हैं। दोनों को जरूर से ले लीजिएगा ग्रैंड लीग में। फिर हम बात करें नीचे के ऑप्शन की, तो अजिंक्य रहाणे पहले मैच में चले थे, उसके बाद ये अभी तक चले नहीं है। तो मैंने यहाँ से लिया है राहुल त्रिपाठी को, श्रेयस अय्यर को और मैंने लिया है केन विलियमसन को। बात करें ऑलराउंडर सेक्शन की, तो ऑलराउंडर सेक्शन में आंद्रे रसेल, हालांकि फ्रेंड थोड़ा सा रिस्की प्लेयर रहता है क्योंकि अभी ज़्यादा गेंदबाजी कर नहीं रहे और बल्लेबाजी क्रम इनका नीचे रहता है। फिर वेंकटेश अय्यर बल्लेबाजी से कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, गेंदबाजी करना इनका फिक्स नहीं होता। फिर सुनील नारायण एज ए गेंदबाज अपनी टीम में ले सकते हो, अभिषेक शर्मा एज ए बल्लेबाज अपनी टीम में लेकर चल सकते हो। तो चारों ही रिस्की चॉइस है। फिर से बता दूँ, चारों ही रिस्की चॉइस है, ये नहीं है कि ये प्लेयर पॉइंट देकर ही जाएगा, क्योंकि आंद्रे रसेल का भी कोई भरोसा नहीं कि गेंदबाजी करे या ना करे। अभिषेक शर्मा तो गेंदबाजी कर नहीं रहे, सुनील नारायण का बल्लेबाजी क्रम बहुत नीचे, वेंकटेश अय्यर गेंदबाजी ज़्यादा कर नहीं रहे, तो देखने वाली बात होगी। फिर वॉशिंगटन सुंदर इस मैच में नहीं खेलेंगे, शशांक सिंह खेलते तो आप लेकर चल सकते हो। बात कर लेते हैं गेंदबाजी सेक्शन की, तो मेरी जो गेंदबाजी रहेगी, मेरे जो प्लेयर रहेंगे, मैंने यहाँ से लिया है पेट कमिंस को, उमेश यादव को और मैंने लिया है टी नटराजन, तीनों ही विकेट टेकिंग गेंदबाज। लेकिन आपके पास वरुण चक्रवर्ती हैं, भुवनेश्वर कुमार का ऑप्शन है और आपके पास मार्को जेनसन का बेहतरीन ऑप्शन है। तीन अच्छे ऑप्शन है, इन तीनों को आप रोटेट कर सकते हो। फिर उमरान मलिक का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। चलिए अब हम टीम के कॉम्बिनेशन देख लेते हैं।
तो फ्रेंड्स, इस ऐप के कॉम्बिनेशन देखने के साथ हम ड्रीम के भी कॉम्बिनेशन देखेंगे। उससे पहले टेलीग्राम से जुड़ जाइए, टेलीग्राम मनी गुरुजी के नाम से है, सैंतीस हज़ार यूजर हमारे साथ जुड़ चुके हैं। ध्यान ये रखना है, जो लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए उसी लिंक से आपको हमें टेलीग्राम पर फॉलो करना है। बात कर लेते हैं टीम कॉम्बिनेशन के बारे में। तो पहला जो मेरा कॉम्बिनेशन रहेगा जो फैन टू प्ले ऐप का, कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलेगा। Rahul Tripathi, Nicholas Pooran, Kane Williamson, तीनों ही टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज मैंने लिए। श्रेयस अय्यर, वेंकटेश अय्यर मेरी टीम में आ जाते हैं, दोनों ही मेन बल्लेबाज इस टीम के। फिर अभिषेक सिंह जो कि ओपनिंग करेंगे, केन विलियम्स ओपनिंग करते हैं। फिर आप देखोगे T Natarajan, Pat Cummins, Umesh Yadav, Sunil Narine और आंद्रे रसेल। तो एक परफेक्ट टीम मुझे नजर आती है। सेकंड टीम आप क्या बना सकते हो, सेकंड टीम भी हम देख लेते हैं। सेकंड जो मेरी टीम होगी कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलेगी। निकोलस पूरन, हालांकि इनकी जगह सैम बिलिंग को ले सकते हो अगर खेलते हैं तो। Shreyas Iyer, Kane Williamson, Rahul Tripathi fix रहेंगे मेरे। आंद्रे रसेल, सुनील नारायण को मैंने लिया है, पेट कमिंस, उमेश यादव को मैंने लिया है, टी नटराजन, मार्को जेंसन और भुवनेश्वर को आज नहीं ले रहे, इन्हें आपको लेना है बैकअप टीम में। फ्रेंड्स फिर से बता दूं, ये जो ग्रैंड लीग की टीम नहीं है, ये स्मॉल लीग की टीम है। जो पहली टीम है वो मेन टीम है, दूसरी टीम है जो बैकअप टीम है। हालांकि बैकअप टीम बहुत ज़्यादा कारगर होती है। क्यों होती है? क्योंकि यहाँ पर आप देखोगे भुवनेश्वर और मार्को जेंसन दोनों आ गए, दोनों में से किसी ने एक ने भी दो विकेट निकाल लिया तो हमारे जीतने के चांसेस बहुत ज़्यादा हाई बन जाते हैं। इस बात को आपको ध्यान में रखकर चलना। इसमें न तो अभिषेक सिंह है, न श्रेयस अय्यर है, सॉरी ना वेंकटेश अय्यर है, क्योंकि दोनों बल्लेबाजी से कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, गेंदबाजी से नहीं। तो यहाँ पर दोनों मैंने मेन गेंदबाज लिए, अगर दोनों में से एक भी चल गया तो हमारा काम कर जाएंगे वो। खाली आपको कैप्टन वाइस कैप्टन चेंज करने, जो आपको सही लगते हो वो उसे आपको कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना है। तो फ्रेंड ये तो हुई फैन टू प्ले ऐप की बात। लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो डाउनलोड जरूर कर लीजिएगा। अब देख लेते हैं ड्रीम की टीम क्या रहेगी। तो फ्रेंड्स मेरी जो ड्रीम की टीम रहेगी कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलेगी। सैम बिलिंग को मैंने लिया है, Kane Williamson, Venkatesh Iyer, Rahul Tripathi, Andre Russell, Pat Cummins, Bhuvneshwar Kumar, T Natarajan, Marco Jansen, Umesh Yadav और सुनील नारायण। तो आप देखोगे एक परफेक्ट टीम नजर आती है, क्योंकि पांच गेंदबाज के साथ वो बेहतरीन ऑलराउंडर, मतलब सात गेंदबाज मेरी टीम में हो गए। वहीं पर आप बल्लेबाजी से देखोगे तो बल्लेबाजी भी मेरी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग यहाँ पर नजर आती है। तो ड्रीम का जो मेरा पहला कॉम्बिनेशन ये देखने को मिलेगा। सेकंड कॉम्बिनेशन कुछ चेंजेस होंगे। सेकंड में मैंने क्या किया है, मैंने यहाँ से लिया वेंकटेश अय्यर और अभिषेक शर्मा को। इस बात को ध्यान में रखकर चलना। बाकी जो मेरी टीम रहेगी, निकोलस पूरन यहाँ पर मेरी टीम में आ जाते हैं, केन विलियमसन, श्रेयस अय्यर, राहुल त्रिपाठी मेरे फिक्स रहेंगे, पैट कमिंस, वेंकटेश अय्यर, अभिषेक शर्मा मेरी टीम में आ जाते हैं, भुवनेश्वर कुमार, उमेश यादव, सुनील नारायण और टी नटराजन। इस टीम में भी आपको अच्छी खासी मजबूती देखने को मिल रही है। कोई भी चेंजेस करता हूं तो टेलीग्राम पर बताऊंगा। टेलीग्राम ओनली लिंक से ज्वाइन करना है, सर्च करने पर वो आपको नहीं मिलेगा। जो लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया उसी लिंक से टेलीग्राम पर फॉलो करना है। Thank you very much.